इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको इस तरीके से आपके बैंक के थुरू मैसेज आता है UPI, your UPI request, UPI PIN could not be proceed to not share your card details और टीपी, end date वगरा तो यह basically issue है कि अगर आप यहाँ पर request करते हैं और अपना पिन गलट डालते हैं या फिर अपनी card details गलट डालते हैं या फिर अपनी expiry date गलट डालते हैं या CVV भी आ जाता है कभी भी CVV हम गलट डालते हैं तो बैंक के थुरू आपको इस तरीके का message आता है या request भी UPI pin code node भी proceed तो आपको सही जो है डालना पड़ेगा अगर आप गलट डालते हैं तो आप कहीं आपर process नहीं हो पाएगा और आपको इसी तरीके से दिखाएगा और message भी आता रहेगा बाकि आपका account भी आपर freeze हो सकता हैं आपके cards भी freeze हो सकते हैं आपकी transaction भी freeze हो सकती हैं तो यह भी आपर दिक्कत रहती है बाकि आप जो है सही से डालिएगा और तो आपको इस तरीके से कोई भी दिक्कत फिर देखने के लिए नहीं मिलेगी तो यह process रहता है इसका अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर दीजेगा और channel को subscribe भी कर दीजेगा